अस्सलामुअलैकुम, welcome to ayesha's kitchen. कच्चे आलू से बनने वाली बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी डोसे की recipe मैं आज आपसे शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही आसान recipe है और इसे बनाने के लिए आपको पहले से ही प्रिपरेशन करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं कि आपको मेरी ये recipe कैसी लगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें दो से तीन आलू लेना है। मैंने यहाँ तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं और इसे छील लिया है। यहाँ मैंने कच्चे आलू ही लिए हैं, आप भी कच्चे आलू ही लेना और इसे छील लेना। छीलने के बाद हम इसे कट कर लेंगे। यहाँ मैंने रफली चॉप कर लिया है। इसे कट करने के बाद हम इसे पानी में अच्छी तरह से धो लेंगे। इसी तरह हम बाकी के दो आलूओं को छील कर कट कर लेंगे। अगर आप रेगुलर डोसे खाकर बोर हो चुके हैं तो आप इस आलू के डोसे को ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार होते हैं और हमें इसमें ज़्यादा देर प्रिपरेशन करने की ज़रूरत नहीं होती। ये बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। तो आप इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करें। अब जो आलू हमने कट कर लिए थे उसे पानी में डालकर अच्छे तरह से धो लेंगे। धोने के बाद हम इसे मिक्सर में ऐड कर लेंगे। आलू को ऐड करने के बाद हम यहाँ पर चार से पाँच हरे मिर्च ले लेंगे और इसे धो लेंगे और इसे मिक्सर में ऐड कर लेंगे। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो और भी हरे मिर्च ले सकते हैं। अगर आपको तीखा पसंद नहीं है तो आप थोड़े कम भी ले सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि यहाँ मैंने कच्चे आलू लिए हैं ना, तो इसलिए यहाँ पीसने के लिए थोड़ा सा नमक ऐड करना पड़ता है, नहीं तो वो थोड़े ब्लैक और रेड हो जाएंगे। अब देखें हमारा पेस्ट कुछ इस तरह रेडी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप सूजी। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक कप पानी और इसको फिर से अच्छी तरह से पीस लेंगे। पीसने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा चावल का आटा, जिससे बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे डोसे, या फिर आप इसमें मैदा भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच ज़ीरा, एक छोटा चम्मच चिल्ली फ्लेक्स और थोड़े से चॉप किए हुए धनिया पत्ता। अब हम इन सभी को अच्छे तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको कोई भी सब्ज़ी पसंद है तो आप इसमें वो भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि प्याज और चॉप किए हुए कैरेट या फिर कुछ भी, आपका जो भी मनपसंद सब्ज़ी है आप इसमें वो ऐड कर सकते हैं। अब देखिए हमारा बैटर कुछ इस तरह रेडी है। मैंने तवे को ऑलरेडी गर्म कर लिया था। अब हम इसमें बैटर को ऐड कर लेंगे और अच्छे से स्प्रेड होने देंगे।
बैटर को पतला ही रहने देंगे ताकि हमारे डोसे बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे। बैटर को पूरी अच्छी तरह से फैला देंगे। जब ये अच्छी तरह से पक जाएगा तो हम ऊपर से इस पर थोड़ा सा तेल ऐड करके स्प्रेड कर लेंगे। जब एक साइड से अच्छी तरह से पक जाएगा तब हम इसे पलटा कर दूसरे साइड भी अच्छे से पका लेंगे। जैसे हम रेगुलर डोसे बनाते हैं, इस डोसे को भी वैसे ही बनाना है। अक्सर डोसे टूट जाते हैं, बट ध्यान रखना क्योंकि हमारा बैटर थोड़ा पतला है, बट ये आलू के डोसे बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट होते हैं और इसका टेस्ट आपको बहुत ही पसंद आएगा। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये recipe पसंद आएगी। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। अगर चैनल पर नए हो तो subscribe करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक और नए recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।